नमस्कार दोस्तों, अनुराग गोयल मैं स्वागत करता हूं आपका स्टार इन्वेस्टर चैनल में। तो दोस्तों आज के आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगा Adani Group कंपनी के बारे में कुछ महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में आ, कि क्या Latest updates चल रहे हैं Adani Group को लेकर के और सेबी उसके ऊपर कैसे अपनी प्रतिक्रिया दे रहा है। तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरी वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें ताकि आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों पिछले दो दिनों में स्टॉक मार्केट में बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिली है, जिसका सीधा-सीधा कारण Adani Group कंपनीज की जो बैड न्यूज़ लगी है वो उसका मेन कारण है। न्यूयॉर्क की एक फाइनेंशियल रिसर्च कंपनी जो जिसका नाम हिडन हिंडनबर्ग फाइनेंशियल सर्विसेज है, उसने ये दावा किया है कि शेयरों की खरीद फरोख्त में बहुत बड़ी धोखाधड़ी और पैसों का हेरफेर जो है Adani Group ने किया है, जिसकी वजह से पिछले दो दिनों में 25% से ज़्यादा Adani Group के शेयर लुढ़क चुके हैं। और आने वाले दिनों में भी एक क्वेश्चन मार्क इन्वेस्टर्स के लिए बना हुआ है कि क्या इनमें पैसा लगाया जाए या ना लगाया जाए। तो थोड़ा सा उस चीज़ पे प्रकाश डालूंगा मैं आप अपने इस वीडियो में। तो दोस्तों बताना चाहूँगा कि Adani Group की जो मेन पांच कंपनीज़ हैं, जिसमें कि अडानी एंटरप्राइजेज़ जिस जिसमें कि पिछले दो पिछले दो दिनों में 20% से ज़्यादा की गिरावट आ चुकी है और इस स्टॉक ने अपनी चौंसठ हज़ार करोड़ की मार्केट कैप को लूज़ कर दिया है। तो इसके अलावा अडानी पोर्ट्स जिसमें कि 16% से ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है और इस कंपनी के स्टॉक ने भी छत्तीस हज़ार करोड़ का अपना मार्केट कैप लूज़ कर दिया है। इसके अलावा अडानी ट्रांसमिशन जिसमें कि 20% से ज़्यादा गिरावट आई है, इस इस कंपनी के स्टॉक ने 84,000 करोड़ का अपना मार्केट कैप लूज़ किया है पिछले दो दिनों में, जो कि एक बहुत बड़ा फिगर है। इसके अलावा मैं बात करूंगा अडानी विलमार्ट जिसमें 5% से ज़्यादा का गिरावट आया है, 7,000 करोड़ का इसका मार्केट कैप लूज़ हुआ है। और अडानी ग्रीन एनर्जी जो जिसमें कि 25% से ज़्यादा का ड्रॉप डाउन देखने को मिला है और इस स्टॉक में 68,000 का मार्केट कैप लूज़ किया है इस कंपनी ने। तो दोस्तों इसके अलावा एसीसी और अंबुजा सीमेंट भी बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट देखने को मिला है। 13% से ज़्यादा की गिरावट आई है एसीसी में, जिसने कि 9,000 करोड़ का अपना मार्केट कैप लूज़ किया है पिछले दो दिनों में। और अंबुजा सीमेंट 23% से ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है और 23,000 करोड़ का मार्केट कैप लूज़ कर चुका है ये स्टॉक।
<clears throat> तो दोस्तों ओवरऑल जो पिक्चर है वो अच्छी नहीं है इन्वेस्टमेंट्स के लिए आ, बने रहने के लिए। आ, और इसके अलावा जो एक और बैड न्यूज़ यहाँ पर जो देखने को मिल रही है वो है LIC के रिगार्डिंग कि LIC की वैल्यूएशन भी पिछले दो दिनों में 18,300 करोड़ का वैल्यूएशन गिर चुका है LIC का, तो जो कि कंपनी के इमेज पे सीधे सीधे इम्पैक्ट करता है और इन्वेस्टर को डराने के लिए काफ़ी बड़ा फिगर है। तो दोस्तों LIC ने Adani Group की पाँच कंपनियों में अपना निवेश किया हुआ है, जो कि उसका निवेश एक परसेंट से लेकर नाइन परसेंट तक का स्टेक होल्डर है LIC अडानी की पाँच ग्रुप कंपनीज में, जो कि एक बहुत बड़ा फिगर है, परसेंटेज है। और आपको बताना चाहूँगा कि इंडिया की कोई भी दूसरी ऐसी इंश्योरेंस एजेंसी नहीं है या कंपनी नहीं है जिसने कि इतने बड़े स्टेक पे Adani Group में इन्वेस्टमेंट्स कर रखा हो। इसके अलावा जो महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन है वो ये है कि Adani Group के टोटल डेट कितने हैं। तो दोस्तों बताना चाहूँगा कि सी एल एस ए जो एक जो कि एक प्राइवेट एजेंसी है और उसकी एक रिपोर्ट के अनुसार फाइनेंशियल ईयर 2022 तक का जो Adani Group के टोटल डेट अमाउंट है वो है करीबन दो टू लाख करोड़ रुपीस। और जो कि रिसेंटली जो इनका अपडेट्स आया है उसके अकॉर्डिंगली seventy two eighty thousand crore का डेट जो है Adani Group का अभी आउटस्टैंडिंग है। और उसमें जो सबसे बड़ी जानकारी है वो ये है कि उसमें 10 परसेंट जो है प्राइवेट बैंक की फंडिंग है और 30 परसेंट की पीएसयू बैंक्स की फंडिंग है। तो दोस्तों आपको इन्वेस्टमेंट्स करते हुए भी ये ध्यान रखना है कि आने वाले दिनों में इन पर्टिकुलर बैंकिंग स्टॉक्स के ऊपर भी एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। हो सकता है कि अगर ये बैड न्यूज़ कंटिन्यू रही तो आपको उन पर्टिकुलर स्टॉक्स में भी गिरावट देखने को मिलेगी। तो दोस्तों सीधे सीधे मैं यही कहूँगा कि बहुत ज़्यादा जो है फूक फूक कर कदम रखना ज़रूरी है ऐसे सिनेरियो में, क्योंकि ये सिनेरियो जो है ठीक नहीं है मार्केट के लिए ओवरऑल। और इसके अलावा बात करना चाहूँगा सेबी के एक्शन के बारे में। इवनिंग में कुछ अपडेट्स आए हैं कि रिगार्डिंग ऑफ सेबी इसके ऊपर पहले प्रतिक्रिया देने से पीछे हट रही थी, क्योंकि सेबी का कहना था कि जब तक हम अपनी इन्वेस्टिगेशंस और अपनी स्क्रूटनी इस, इस केस में स्टार्ट नहीं करते तब तक हम इसके बारे में कुछ नहीं कह सकते। तो इवनिंग में कुछ अपडेट्स मिले हैं कि सेबी ने अपनी स्क्रूटनी इस केस को लेकर के तेज़ कर दी है और सेबी का कहना है कि पिछले कुछ सालों के रिकॉर्ड जो है वो आ, अब इसके स्क्रूटनी करने स्टार्ट करेंगे। उसमें देखेंगे कि किन किन कंपनीज़ में कितना कितना इन्वेस्टमेंट हुआ है और कितना कितना वहाँ पर लेन देन हुआ है। तो दोस्तों बहुत बड़ी न्यूज़ है सेबी से जुड़ी हुई, Adani Group से जुड़ी हुई कि आने वाले दिनों में हमें और Latest updates इसके रिगार्डिंग मिलेंगे और हो सकता है कि ये केस बिल्कुल एकदम शीशे की तरह साफ़ हो जाए ताकि मार्केट को कुछ राहत मिल सके। अगर कुछ पॉजिटिव रहा और अगर कुछ नेगेटिव रहा तो हो सकता है मार्केट में बहुत बड़ा करेक्शन देखने को मिले। तो दोस्तों मेरी इस वीडियो के साथ बने रहिए। Thank you so much ये वीडियो देखने के लिए और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए कुछ डेफिनेटली कोई नए कुछ नए अपडेट्स ज़रूर लेकर आऊँगा। Thank you very much दोस्तों।